22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में होने जा रही है। संपूर्ण देश भगवान श्री राम की भक्ति में डूबा हुआ है और जगह जगह पर भगवान श्री राम के भजन, कीर्तन, श्री रामचरित मानस, सुंदरकांड पाठ सहित प्रसाद वितरण और भंडारे का आयोजन किया जा रहा है। ऐसा ही एक खास रामोत्सव जिले के केंद्रीय जेल में आयोजित किया गया है, जहां आजीवन कारावास की सजा काट रहे रूपेंद्र मिश्रा ने भगवान श्री रामचंद्र की अलौकिक प्रतिमा का निर्माण किया है। श्री राम की प्रतिमा के साथ ही माता सीता, लक्ष्मण और महाबली हनुमान की बेहद ही खूबसूरत प्रतिमा बनाई गई है, जिसकी प्राण प्रतिष्ठा केंद्रीय जेल में ही की जाएगी। कैदी द्वारा बनाई गई श्री राम की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा का यह कार्यक्रम आज से शुरू हो गया है, जो 3 दिनों तक चलेगा। जिले के केंद्रीय जेल में रामोत्सव की समस्त व्यवस्थाएं की गई हैं। संपूर्ण जेल ayodhya में सजा काट रहे कुछ कैदी ऐसे भी हैं जो संगीत और वाद्य यंत्रों में पारंगत हैं और उनके द्वारा भगवान श्री राम के भजनों की मनमोहक प्रस्तुति दी गई है। साथ ही रामचरितमानस, सुंदरकांड का पाठ, हनुमान चालीसा का पाठ भी किया गया है। यह उत्सव लगातार 3 दिनों तक होगा।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज ayodhya में भगवान राम जी की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम शुरू हो चुका है। उसी तारतम्य में आज केंद्रीय जेल सतना में यहाँ पर सजा याफ्ता बंदी रूपेंद्र मिश्रा के द्वारा ये राम मूर्ति बनाई गई है और इनकी स्थापना की गई है। और हम लोग आज से 3 दिनों तक पूरी जेल जो है राममय होने जा रही है। और यहाँ सुंदरकांड हो गया, हनुमान चालीसा, ये प्रतिदिन बंदी रोज ही करेंगे। बाहर भी आम पब्लिक में भी जैसे राम की स्थापना को लेकर बहुत ही उत्साह है, इसी प्रकार से हमारे पूरे जेल के जितने भी बंदी हैं सभी लोगों को मन में बहुत ही उत्साह है कि आज इतने वर्षों के बाद हमारे राम की स्थापना होने जा रही है, ram mandir बन के, और हमारे बंदी बहुत खुश हैं। और इसी प्रकार आज बहुत संगीतमय भजन कीर्तन इस प्रकार का कार्यक्रम आयोजन किया गया है, जो कि लगातार अभी 3 दिन तक लगातार जारी रहेगा।
निश्चित रूप से आज संपूर्ण विश्व राममय है, हम सभी बंदी भाई भी राममय हैं। केंद्रीय जेल सतना में एक पल का भी एहसास नहीं होता कि हम जेल में हैं। ऐसे महसूस हो रहा है जैसे हम सभी ayodhya की पावन धरती पर बैठे हैं और भगवान श्री राम तो हम सबके दिलों में हैं, हर मन में रघुबर हैं, हर तन में रघुबर हैं, सांसों का तार बन के जन जन में रघुबर हैं। मैं निश्चित रूप से प्रभु के गीत स्वयं से लिखता रहता हूँ और जो हमारे बंदी भाई ने भगवान श्री राम की मूर्ति बनाई है, वास्तव में लगता है प्रभु इनमें साकार बसते हैं। कहीं पर भी नहीं लगता कि भगवान की मूर्ति है, ऐसे लगता है इन पे प्रभु श्री राम का स्पष्ट रूप झलकता है।
सारी जेल राममय है, हर तरफ श्री राम की चर्चा, ayodhya की चर्चा है। निश्चित रूप से मैं भी भगवान श्री राम की कृपा से एक गीतकार हूँ, गायक भी हूँ, लेखक भी हूँ। मैं स्वयं से गीत लिख लिख करके भगवान श्री राम के चरणों में सभी देवी देवताओं के देश प्रेम के सभी गीत लिखे जाते हैं और जो भी आपने सुना स्वरचित गीत ही सुने। बहुत अच्छा लग रहा है। बस इंतज़ार है प्रभु के पावन दर्शन का, कब ayodhya नगरी के दर्शन मिले। निश्चित रूप से हम सब पर कृपा होगी प्रभु की, सभी पर होगी। बहुत अच्छा लग रहा है।